बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar मिशन 2024 को लेकर फिर एक बार राज्यों का दौरा कर सकते हैं। विपक्षी एकता को मजबूत करने के लिए nitish kumar लगातार विपक्षी दलों के नेताओं से मुलाकात कर रहे हैं। आगामी लोकसभा चुनाव में भाजपा को सत्ता से दूर रखने के लिए बिहार के मुख्यमंत्री मजबूत विकल्प देने की मुहिम में लगे हुए हैं। तो वहीं इसी क्रम में nitish kumar मंगलवार यानी 9 मई को भुवनेश्वर जाने वाले हैं, जहां उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक से उनकी मुलाकात होगी। तो वहीं अब खबर सामने आ रही है कि cm nitish kumar महाराष्ट्र का भी दौरा करेंगे। Mumbai में उनकी मुलाकात uddhav thackrey और Sharad Pawar से हो सकती है। बता दें आपको कि मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार cm nitish kumar ने महाराष्ट्र के पूर्व सीएम uddhav thackeray और जो एनसीपी प्रमुख Sharad Pawar से फोन पर बातचीत की है। तो वहीं बताया जा रहा है कि दोनों नेताओं से मुलाकात करने के लिए nitish kumar Mumbai जाने वाले हैं। 11 मई को देखा जाए दोनों नेताओं से मुलाकात की संभावना है। इससे कहीं ना कहीं देखा जाए तो पहले nitish kumar उड़ीसा के सीएम नवीन पटनायक से मिलने जाएंगे। मंगलवार को दोनों के बीच अहम मुलाकात होगी। nitish kumar एनडीए से अलग दलों को एक साथ जोड़ने की कोशिश में लगे हैं। तो वहीं देखा जाए तो गैर भाजपाई नेताओं को एक मंच पर साथ खड़ा करने में जुटे हुए हैं। बता दें कि कर्नाटक चुनाव संपन्न होने के बाद विपक्षी दलों की बड़ी बैठक होने जा रही है। 13 मई के बाद किसी भी दिन ये बैठक पटना में हो सकती है। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव इसमें शामिल हो सकते हैं। बता दें कि विधान परिषद के सभापति देवेश चंद्र ठाकुर ने हाल ही में Sharad Pawar और uddhav thackrey से भेंट की थी। विपक्षी एकता की मुहिम को लेकर ही कहीं ना कहीं यह मुलाकात की गई थी। तो वहीं अब cm nitish kumar दोनों दिग्गज नेताओं से मुलाकात करेंगे और विपक्षी एकता को लेकर बात करेंगे। जिस तरीके से nitish kumar विपक्षी एकता के मुहिम में जुटे हुए हैं, लगातार कहीं ना कहीं मुलाकात कर रहे हैं तमाम विपक्ष के नेताओं से। तो वहीं Mumbai में कहीं ना कहीं uddhav thackrey और Sharad Pawar से भी मिलने पहुंचेंगे। बता दें आपको कि nitish kumar 2024 को लेकर काफी सक्रिय हैं, लगातार विपक्षी एकता को लेकर देश भ्रमण कर रहे हैं, अनेक राज्यों में जा रहे हैं। तो वहीं जिस तरीके से गैर भाजपाई जो पार्टी है उससे मुलाकात कर रहे हैं और जिस तरीके से गैर भाजपाई जो पूरे भारत देश में पार्टी है उससे मुलाकात कर तमाम पार्टियों को एक कर रहे हैं। nitish kumar का यह साफ कहना है कि भाजपा मुक्त देश बनाएंगे तो वहीं नरेंद्र मोदी को साफ करके हटाएंगे। जो चेहरा है विपक्ष का वो खरा अभी तक नहीं हुआ है, लेकिन कुछ भी हो सकता है, कई संभावना लगाया जा रहा है। लेकिन nitish kumar जो है कहीं ना कहीं देखा जाए तो महाराष्ट्र के तमाम बड़े दिग्गजों से मिलेंगे। तो वहीं Mumbai में कहीं ना कहीं देखा जाए तो uddhav thackrey और कहीं ना कहीं Sharad Pawar से मिलेंगे। और भी तमाम खबरों के लिए NBC24 के साथ बने रहे। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, पेज को लाइक करें, अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर दें। बहुत बहुत धन्यवाद।